हार्दिक पांडिया और नतासा स्टैनको वेक अलग हो चुके हैं इस बात की जानकारी हार्दिक ने एक फोटो पोस्ट करते हुए कल शाम को दी हार्दिक ने पोस्ट में लिखाया कि हम चार साल बाद अलग हो रहे हैं और ये हमने दोनों ने मिलके डिसाइड किया है फैन्स के रियक्शन आने भी चालू हो गया जहां दोस्तों ट्रेंड करते वे नजर आये हार्दिक पांडिया जहां ट्विटर पर कई लोग कई मीम्स बना रहे हैं वहीं एक इंसान लिखते हैं आफ्टर डिवार्स हार्दिक पांडिया राइट नाउ तुझे देखा तो ये जाना सनम plays in the background वहाई इतियास गवाय के मर्द ने हमेशा अपनी पसंदिदा औरत को गवाया है तो हैं कई लोग उनकी तीन शादियों का भी मजाग उड़ा रहे हैं जहां एक कोट में एक हिंदी रितियर विवाद से और तीसरी उन्होंने क्रिष्टन रितियर विवाद से शादी की थी इसका मजा गोडाते वे कह रहे हैं कि तीन तीन बार शादी की उसके बावजूद भी वो छोड़ कर चली गई तो कई लोग यहाँ पर नताशा को कोस रहे हैं तो कई हारदिक को कई लोग का कहना है कि नताशा ने बिल्कुल सही किया इस इंसान के साथ ऐसा ही होना चाहिए था तो कई लोग हारदिक को यह बात कह रहे हैं कि इतना कुछ किया नताशा के लिए इसके बावजूद भी वो उन्हें छोड़ कर चली सबके अपनी अपनी राय है यहाँ पर दोस्तों आपको बता दें कि हाल फिलहाल जो हारदिक पांडिया और नताशा है वो सेपरेट हो चुके हैं और बताया जो आ रहा है कि नताशा अपने देश के लिए रवाना भी हो रही है अभी तक उन्होंने डिसाइड नहीं किया है कि उनका बेटा किसके पास रहने वाला है आने वाला वक्ती बताएगा कि उनका बेटा किसके पास रहेगा तब तक लिए आपको क्या कहना इसके बारे में और प्र अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करते हैं चैनल देखो द